नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगा mehnat kikamai। एक गांव में एक व्यक्ति रहता था। वह बहुत अमीर था, परंतु उसका बेटा बहुत कंजूस था। वह कुछ भी काम नहीं करता था। एक दिन वह व्यक्ति अपने बेटे को बुलाया और कहा, जा कुछ कमा कर ला। लड़का निर्जन लापरवाह था, उसकी काम करने की आदत नहीं थी। वह सीधा अपनी माँ के पास जाकर रो धोकर 1 रुपया ले आया। शाम को जब उसके पिताजी आए, वह लड़का पिताजी को 1 रुपया जेब से निकाल कर दे दिया। अनुभवी पिता सब समझ गए। लड़के को बुलाकर कहा, जाओ इस रुपए को कुएं में डाल आओ। लड़का झटपट उस रुपए को कुएं में डाल दिया। अगले दिन पिता ने फिर से कहा कि जाओ कुछ कमा कर लाओ, नहीं तो आज शाम को खाना नहीं मिलेगा। लड़का अपनी बहन के पास गया और 1 रुपया ले आया। शाम को पिताजी ने कहा, आज क्या कमा कर लाए हो? लड़का जेब से 1 रुपया निकाल कर रख दिया। पिता ने फिर से कहा, जाओ इसे भी कुएं में डाल आओ। लड़का वही करा, उस रुपए कुएं में फेंक आओ। पिता अगले दिन पत्नी और बेटी को घर से बाहर भेज दिया। पिता ने बेटे को बुलाकर कहा कि जाओ कुछ कमा कर लाओ, नहीं तो आज खाना नहीं मिलेगा। लड़का दिन भर स्वस्थ बैठा रहा। शाम हो गई, उसे कोई भी पैसे देने वाला नहीं था जो उसका दुख देख सके। वह बाजार में मजदूरी की खोज में निकला। बाजार में उसे एक सेठ मिला। सेठ ने कहा कि भाई, तुम मेरा संदूक उठाकर मेरे घर तक पहुंचा दो, उसके बदले मैं तुझे 4 आना दूंगा। लड़का संदूक उठाकर सेठ के घर तक पहुंचा। सेठ ने उसे 4 आना दे दिए। शाम को पिताजी ने कहा, आज क्या कमा कर लाए हो या खाली हाथ वापस चले आए? लड़का अपनी जेब से 4 आने निकाल कर दे दिए। पिता ने कहा, जाओ इसे भी कुएं में फेंक आओ। लड़के को क्रोध आ गया। लड़का बोला, यह मेरी मेहनत की कमाई है, मेरे हाथ पाँव गर्दन कमर दर्द कर रहे हैं, आप कह रहे हो कि इसे भी कुएं में डाल आओ। अनुभवी पिता सब समझ गए। अगले दिन पिता अपने बेटे को आधा राज्य उसे दे दिया। हमें इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा अपनी मेहनत की कमाई खाना चाहिए, ना कि और की कमाई को नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूँ यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी। तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।